राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद के केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तुत है कार्यक्रम सफलता की ओर। ये कार्यक्रम मानसिक रूप से कमजोर बच्चों के अभिभावकों के मार्गदर्शन के लिए विशेष रूप से तैयार किया गया है।
माँ माँ, पिताजी चाय मंगा रहे हैं।
अच्छा दीपू बेटा, मैं अभी चाय देती हूँ।
माँ, मैं चाय देकर आऊँ?
हाँ हाँ, तुम ही देकर आना। मैं तुम्हारे लिए दूध भी गर्म कर देती हूँ। ये लो, पिताजी के लिए चाय और अपने लिए दूध।
लाओ माँ, जब मैं पिताजी को चाय दूँगा तो वे कितने खुश होंगे। पिताजी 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 चाय।
अरे दीपू, तुम मेरे लिए चाय लेकर आए हो? शाबाश बेटा, बहुत अच्छा। आओ, तुम भी मेरे साथ बैठकर दूध पियो।
अच्छा पिताजी।
दीपू दीपू। अच्छा तो तुम यहाँ बैठे हो। दूध पीकर मेरे साथ चलना, मैं तुम्हें क्रिकेट खेलना सिखाऊँगा।
भैया, जब मैं क्रिकेट खेलना सीख जाऊँगा तब तो दूसरे बच्चे मुझे अपने साथ खिलाएँगे ना?
हाँ हाँ क्यों नहीं, पर अभी तो मेरे साथ चलो तुम खेलने। चलो।
चलो भैया।
क्या दीपू आपको सामान्य बच्चों से भिन्न लगा? नहीं ना? दीपू बारह वर्ष का एक मानसिक रूप से पिछड़ा बच्चा है। मानसिक रूप से पिछड़ापन वो स्थिति है जिसमें किसी कारणवश बच्चे के मस्तिष्क का विकास सीमित रह जाता है। इस कारण उसकी समझबूझ भी कम होती है। वो कोई भी काम करने में, सीखने में बहुत देर लगाता है। लेकिन अगर उचित ढंग से सिखाया जाए तो वो अवश्य सीख लेता है। जैसा कि आपने देखा कि दीपू की माँ ने उसे अपने आप काम करने का अवसर दिया। फिर उसके पिता ने भी उसके प्रयास को सराहा। दीपू को उसके पड़ोस के बच्चे अपने साथ नहीं खिलाते, क्योंकि वो खेल को नियमानुसार नहीं खेल पाता है। लेकिन उसका भाई रोहन उसे इस काबिल बनाना चाहता है कि वो दूसरे बच्चों के साथ खेल सके। इसके लिए वो दीपू को अलग से सिखाता है, खेलने के लिए उसे प्रोत्साहित करता है। घर के सदस्यों के इसी प्यार और विश्वास ने दीपू में आत्मविश्वास भर दिया है।
इसलिए दीपू की उम्र के सामान्य बच्चों से जिस सामाजिक व्यवहार की आशा की जाती है, दीपू उसमें काफ़ी हद तक सक्षम है। ये सब दीपू की माँ सरिता जी और पिता सुरेश जी के अथक प्रयास से ही संभव हुआ है। इस बारे में उन्हीं से बात करते हैं। सरिता जी, मैं दीपू को बचपन से जानता हूँ। दीपू के व्यवहार में पहले से बहुत अंतर आ गया है।
जी।
इसके लिए आपके परिवार ने अवश्य ही बहुत मेहनत की है। ये सब कैसे संभव हुआ, ये हम आपसे ही सुनना चाहते हैं।
मैं और मेरे पति जानते थे कि हमारे दीपू की बुद्धि सीमित है। हम दोनों ने मिलकर ये निर्णय किया कि जितनी भी कार्य क्षमता दीपू के पास है, हम उसका पूरा पूरा विकास करेंगे। हमारा बड़ा बेटा रोहन चौदह साल का है। हमने उसे भी दीपू की मानसिक विकलांगता के विषय में पूरी जानकारी दी है। यूँ तो हमारा व्यवहार दोनों बच्चों के प्रति एक सा है, फिर भी दीपू को एक बात कई बार समझानी पड़ती है। उसकी हर छोटी से छोटी सफलता पर उसे प्रोत्साहित भी करना पड़ता है। ये सब रोहन अच्छी तरह समझता है और वो खुद भी दीपू की सहायता करता है।
यानी बच्चे के विकास के लिए घर के सभी सदस्यों का सहयोग आवश्यक है।
जी।
आप सबने दीपू के प्रति अपनी ज़िम्मेदारी समझी, तभी तो दीपू इतना आगे बढ़ पाया है। क्यों सुरेश जी?
जी।
आप दीपू के पिता हैं, क्या आप भी ऐसा ही सोचते हैं?
जी हाँ, माता-पिता ही तो बच्चे के पहले गुरु होते हैं। बच्चा चाहे स्कूल जाता हो, तब भी वो काफ़ी समय घर पर बिताता है। इसलिए बच्चे को सिखाने का कार्य सिर्फ़ स्कूल में ही नहीं, घर पर भी चलना चाहिए।
जी हाँ, घर और आस-पड़ोस वो स्थान है जहाँ बच्चे को हमेशा रहना है, यानी वो उसका स्वाभाविक वातावरण है। स्कूल में बच्चा जो भी सीखता है, उसका घर में अभ्यास करना आवश्यक है।
आरंभ में स्कूल जाने का अर्थ हमने समझा था कि दीपू पढ़ना लिखना सीखेगा और स्कूलों में जो खेलकूद, संगीत आदि सिखाते हैं वो भी सीखेगा। पर विशेषज्ञों से बात करने पर हमने जाना कि दीपू को रोजमर्रा की जिंदगी से जुड़े कार्यों को सिखाना आवश्यक है। अपने काम स्वयं करना, अपनी आवश्यकताओं को जानना, अपनी बात दूसरों को समझा पाना, ये सब सीखना दीपू के लिए अधिक महत्वपूर्ण है।
जी हाँ, चार पाँच वर्ष का बच्चा हो या एक वयस्क हो, उन्हें उम्र के अनुसार बहुत सी क्रियाएँ सीखनी होती हैं।
जो उन्हें आत्मनिर्भरता की ओर ले जाती हैं। जैसे अपने आप को साफ रखना, शौचालय का ठीक उपयोग करना, कपड़े पहनना ही नहीं बल्कि उन्हें दिन भर साफ रखना, अपने सामान को संभाल कर यथास्थान पर रखना, स्वयं ठीक से भोजन करना, रसोई से स्वयं भोजन लेना और अगर हो सके तो कुछ पकाना भी सीखना, आसपास की वस्तुओं को पहचानना, उनका उपयोग सीखना, कुछ लिखना और पढ़ना सीखना, रंगों को और आकारों को पहचानना, समय के अनुसार काम करना सीखना भी बहुत आवश्यक है।
<laughs> जी, जैसे-जैसे ये मानसिक रूप से कमजोर बच्चे बड़े होते जाते हैं, इनकी आवश्यकताएँ भी बदल जाती हैं। इन्हें अन्य काम सीखने की आवश्यकता होती है, जैसे बाजार से सामान लाना, रुपए पैसों की पहचान होना, सार्वजनिक वाहनों जैसे बस, स्कूटर आदि से सफर करना, डाकघर, अस्पताल जैसी जन सुविधाओं के महत्व को समझना, घर के कार्यों में अपनी जिम्मेदारी समझना। कई बार तो यह तय करना कठिन हो जाता है कि इन बच्चों को पहले कौन सा कार्य सिखाया जाए और कहाँ से शुरू किया जाए।
सीखने वाला चाहे बड़ा हो या बच्चा, सीखने की क्रिया उसकी आवश्यकता और आयु पर निर्भर है। उसकी वर्तमान कार्यशीलता को जानना भी आवश्यक है, यानी बच्चा क्रिया की किस अवस्था में है। बच्चों की इन विशेषताओं पर ध्यान दिया जा सकता है, जैसे बच्चे को संपूर्ण शरीर का संचालन करना आता है या नहीं, अपनी देखभाल से संबंधित क्रियाएँ जैसे खाना, नहाना, कपड़े पहनना आदि कितना कर पाता है, स्वयं को समझता है कि नहीं और दूसरों की बात समझ पाता है कि नहीं। इसी के साथ-साथ ज्ञान व व्यावसायिक प्रशिक्षण से संबंधित भी कई क्रियाएँ हैं जो बच्चों को आनी चाहिए। इन सभी क्रियाओं के सिखाने के क्रम को जानना भी जरूरी है।
जी हाँ, दीपू के विषय में भी हमें ये बताया गया था कि आरंभ में हम उसे सरल व आसान क्रियाएँ ही सिखाएँ। ऐसा करने से दीपू को काम में सफलता मिलेगी और वो मन लगाकर सीखेगा। और बिल्कुल वैसा ही हुआ। दीपू अपने सभी काम मन लगाकर सीखता और जब उसे सफलता मिलती तो वो खुश हो जाता। इससे हमें भी खुशी होती और मन को संतोष मिलता। लेकिन एक बात ध्यान में रखना जरूरी है कि कार्य की जिस अवस्था पर बच्चा है वहीं से आगे सिखाना आरंभ करना चाहिए।
मैं तो समझता हूँ कि जो काम हम बच्चे को सिखाना चाहते हैं, वो काम हम पहले स्वयं करके बच्चे को दिखाएँ।
उदाहरण के लिए बाल बनाने की क्रिया। पहले हम स्वयं बाल बनाकर बच्चे को दिखाएँ, फिर बच्चे को इस क्रिया को क्रमबद्ध तरीके से सिखाएँ, जैसे कंघा पकड़ना और फिर कंघे से बालों को बनाना।
सुरेश जी, आपने बिल्कुल ठीक कहा, क्योंकि मानसिक रूप से कमजोर बच्चों की ग्रहण शक्ति कम होती है।
हम्म। जी।
अतः कार्य को सरल बनाने के लिए क्रिया को छोटे-छोटे हिस्सों में बांटकर सिखाना चाहिए और साथ-साथ करके भी दिखाना चाहिए।
जब हमने दीपू को हाथ धोने की क्रिया सिखाई थी तो इन सभी बातों का ध्यान रखा था। हमने हाथ धोने की क्रिया को छोटे-छोटे हिस्सों में बांटा। पहले दीपू को हाथ धोने के स्थान पर खड़ा होना सिखाया, फिर नल खोलना, हाथों को गीला करना, साबुन उठाना, हाथों पर साबुन लगाना, साबुन वापस रखना, साबुन के झाग को हाथों पर आगे पीछे अच्छी तरह मल के लगाना, फिर हाथों को पानी से अच्छी तरह धोना, फिर नल बंद करना और अंत में हाथों को साफ तौलिए से पोंछना।
एक बात और, कार्य के हर भाग को हमने बार-बार दोहराया और एक भाग सीखने के बाद ही दूसरे भाग पर गए। साथ ही दीपू की हर सफलता पर हमने उसकी सराहना भी की।
जी हाँ, बच्चे को सीखने के लिए प्रेरित करने के लिए उसके हर सही प्रयास पर उसे प्रोत्साहन देना बहुत जरूरी है।
और इन सब के साथ ज़रूरी है सिखाने वाले का धैर्य और सहन शक्ति। मंदबुद्धि बच्चे बहुत धीरे-धीरे सीखते हैं। सीखने की क्रिया में परिवर्तन और सफलता भी बहुत समय बाद ही दिखाई देती है। इसीलिए सिखाने वाले को हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। धैर्य, प्रेम और सहानुभूति द्वारा इन बच्चों के साथ कार्य करना आवश्यक ही नहीं, अनिवार्य भी है।
बिल्कुल ठीक कहा आपने। मानसिक रूप से कमजोर बच्चों में कुछ विशेषताएँ ऐसी होती हैं जो सीखने की प्रक्रिया में बाधा डाल सकती हैं। इन बच्चों की ध्यान एकाग्रता सीमित होती है। ये बच्चे एक ही काम को बहुत देर तक करते हैं। ये बच्चे कई बार ऐसा व्यवहार भी अपना लेते हैं जो समाज द्वारा मान्य नहीं है और इनका ये व्यवहार स्वयं को या दूसरों को चोट पहुँचा सकता है। इन सभी सीमाओं को ध्यान में रखते हुए ही हमें एक मंदबुद्धि बच्चे का सही प्रशिक्षण करना है धैर्य और सहानुभूति के साथ।
आप ठीक कह रहे हैं। हमने भी जब दीपू को प्रशिक्षण देना आरंभ किया था तो कई बार असफलता मिली। ऐसा लगता था कि हमारी मेहनत बेकार जाएगी, परंतु हमने दृढ़ निश्चय किया और धैर्य नहीं खोया। हम चाहते थे कि दीपू आत्मनिर्भर बने, अधिक सीखे और अपने काम स्वयं करे। क्या आप जानते हैं कि दीपू चाय बनाना भी सीख रहा है?
अच्छा, ये तो बहुत अच्छी बात है।
जी।
दीपू को आज आत्मनिर्भर और खुश देखकर बहुत अच्छा लग रहा है। सरिता जी, सुरेश जी, ये सब आपके दृढ़ निश्चय और अथक प्रयास का ही परिणाम है।
जी। <laughs>
माँ माँ, पिताजी
लीजिए दीपू भी आ गया।
पिताजी, आज क्रिकेट का खेल खेलने में बहुत मज़ा आया।
हम्म।
मैंने बॉल लपक कर पकड़ लिया और भैया को आउट कर दिया।
अरे वाह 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 दीपू तो बहुत अच्छी तरह क्रिकेट खेलना सीख रहा है।
अच्छा।
अच्छा दीपू इधर देखो बेटे कौन बैठे हैं?
नमस्ते अंकल।
नमस्ते दीपू, आओ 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 बैठो। आ, शाबाश। अरे कल हम भी तुम्हारे साथ क्रिकेट खेलेंगे।
तब तो बहुत मज़ा आएगा। मैं आपको भी आउट कर दूँगा।
अच्छा।
अच्छा वही बातें तो बहुत हो गई। अ, मैं आपके लिए चाय लाती हूँ।
माँ, मैं भी तुम्हारी मदद करूँ?
अरे इससे अच्छी और क्या बात हो सकती है? हम्म, आज तो हम दीपू के हाथ से बनी चाय पियेंगे, हैं?
सफलता की ओर। अभी आप सुन रहे थे ये कार्यक्रम। आलेख अर्चना प्रभाकर, विषय संयोजन स्वर्णा गुप्ता, कलाकार वीना होरा, नीरज शर्मा, अभय भार्गव, हेमंत होरा और यमन कौशिक, ध्वन्यांकन सतीश लाडे, निर्माण सहयोग वंदना निगम तथा निर्माण एवं प्रस्तुति अजीत होरो।